Kindly subscribe my channel and hit on the bell icon for further notification.
Hello बच्चों, मैं मनोज पांडे आपके अपने channel M S Coaching Institute में फिर से स्वागत करता हूं एक नए वीडियो के साथ। फ्रेंड्स, हम लोग अभी class 12th math में चैप्टर नंबर 6 को कंटिन्यू कर रहे हैं, जिसमें exercise 6.2 के क्वेश्चन नंबर 5 तक को लास्ट वीडियो में हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ वो वीडियो देख करके आप इस वीडियो को देखें, ताकि आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा। उस वीडियो में मैं बहुत डिटेल में ये क्वेश्चन नंबर 6 टाइप का सेम क्वेश्चन है 5 और 4, उन दोनों क्वेश्चंस को मैं कराया हूं। तो अगर वो वीडियो आप देखे होंगे तो ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ईजी है, क्योंकि सेम टू सेम है। इसके पहले मैं आपको एक चीज़ और याद दिला दूं कि डिस्क्रिप्शन में जा कर के जो जो चैप्टर मैं करवा चुका हूं, chapter number 3, chapter number 4, chapter number 5, सभी के वीडियोस का मैं लिंक दे दूंगा प्लेलिस्ट का। वहाँ से जा कर के जिस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम है उन चैप्टर में वे सारे क्वेश्चंस को भी आप वहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चंस को करते हैं स्टार्ट। देखिए क्वेश्चन नंबर 6 आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, क्या बोल रहा है, find the interval in which the following functions are strictly increasing और डिक्रीजिंग। यहाँ पर टोटल 5 पार्ट्स है, आपको दिख रहा है स्क्रीन पर। तो इन पांचों पार्ट को हमको अलग-अलग करना है और इनके लिए इंटरवल हमको बताना है कि किस इंटरवल में इंक्रीजिंग होगा और किस इंटरवल में ये डिक्रीजिंग होगा। तो आपको पता ही है, हम लोग गिवन फंक्शन को पहले लेते हैं। जैसा कि देखिए आपके स्क्रीन पर मैं लिखा हूँ, पहला पार्ट ए पार्ट आपका ये है, तो ए पार्ट मैं कर रहा हूँ, ठीक है। फिर जो ईजी वाला पार्ट होगा वो मैं आपके लिए छोड़ूंगा। तो एफ ऑफ एक्स हमारे पास है। सबसे पहला काम हम लोग करते हैं कि इसका डिफ्रेंशिएशन करते हैं। तो x दिया तो x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, f dash x is equals to, आप लिख लेना differentiating both side with respect to x। तो डिफ्रेंशिएशन मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको डिफ्रेंशिएशन आता है। तो ये आपको मिल जाएगा टू एक्स और यहाँ मिल जाएगा 2, ठीक है, क्योंकि आप डिफ्रेंशिएशन चैप्टर पढ़ के पढ़ रहे हो तो आपको इतना तो बनता होगा। अब हम लोग क्या करते हैं, लिमिटिंग पॉइंट पता करने के लिए एफ डैश एक्स को जीरो पुट करते हैं, ठीक है। तो putting f dash x is equals to zero, ये एक प्रोसीजर है जिसको आपको फॉलो करना है। तो मिलेगा आपको two x plus two is equals to zero, two x is equals to minus two and x is equals to minus one, ठीक है। अब देखेंगे कि जो x equals to minus one है, ये नंबर लाइन को, जो अपना रियल नंबर लाइन है, उसको कितने इंटरवल में डिवाइड करता है। तो हम लोग इसको करेंगे रिप्रेजेंट ऑन नंबर लाइन, जैसा कि मैं आपको करके पिछले वीडियो में बताया था। इधर होता है प्लस इन्फिनिटी, इधर होता है माइनस इन्फिनिटी, और ये माइनस वन कहीं इन दोनों के बीच में होगा, तो यहाँ पर लिख लेते हैं माइनस वन। तो देखिए ये नंबर लाइन को दो पार्ट में डिवाइड किया, एक पार्ट ये है और एक पार्ट ये है, दो पार्ट में डिवाइड किया, यानी हमको दो इंटरवल मिला, ठीक है। Thus we have two intervals, thus we have two intervals, कौन कौन सा, एक माइनस इन्फिनिटिव से माइनस वन, माइनस इन्फिनिटिव से माइनस वन, एंड सेकेंड कौन सा इंटरवल मिला, माइनस वन टू इन्फिनिटिव। दो इंटरवल मिला, माइनस वन से इन्फिनिटिव और माइनस इन्फिनिटिव से माइनस वन। अब हमको क्या करना है, ये जो हमारे पास बच्चों एफ डैश एक्स है ना, ये दोनों इंटरवल के बीच, जैसे हम इस इंटरवल के लिए भी चेक करेंगे, यानी इन दोनों के बीच के नंबर्स को इसमें पुट करेंगे और देखेंगे कि ये निगेटिव में आ रहा है कि पॉजिटिव में आ रहा है, और वही डिसाइड करेगा कि इंक्रीजिंग है तो डिक्रीजिंग है। ठीक है, अगर एफ डैश एक्स का वैल्यू निगेटिव में आएगा तो बोलेंगे क्या है, ये स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है, और अगर पॉजिटिव में आएगा तो बोलेंगे स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है। बस सिंपल सा बात है, जैसे कि मैं करवाते हुए ही आ रहा हूँ। तो चलिए मैं चेक करता हूँ। तो फॉर इंटरवल, पहला इंटरवल चेक करते हैं, minus infinity to minus one, we have f dash x का वैल्यू लिख लो, इसी में तो रख करके चेक करना है ना। वो क्या है आपका टू एक्स प्लस टू है, हम लोगों ने अभी निकाला है। यहाँ पर देखिए एफ डैश एक्स का वैल्यू ये दिख रहा है ना, तो टू एक्स प्लस टू है। अब देखिए एक एग्जाम्पल लेकर के आप रफ पे समझ सकते हो, बाकी तो मैं आपको डायरेक्ट ही बता देता हूँ। सपोज करो हम लोग इन दोनों के बीच कोई एक वैल्यू चूज कर रहे हैं, तो क्या आएगा, इन दोनों के बीच minus two, minus three, minus four, minus five, so on, ऐसे ही तो नंबर आएगा ना। तो सपोज करो अगर हम लोग माइनस टू रखते हैं, माइनस टू रख के चेक कर लेते हैं तो क्या मिलेगा, ये आपको देखिए माइनस टू जैसे रखेंगे तो टू इंटू माइनस टू ये माइनस फोर मिल जाएगा, और माइनस फोर प्लस टू करेंगे तो क्या मिलेगा, निगेटिव वैल्यू देगा। और अगर निगेटिव वैल्यू दिया तो मतलब इस इंटरवल में क्या है, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है। वैसे इसके लिए चलिए मैं आपको चेक करके दिखा दूं, जैसे माइनस वन के बाद क्या आएगा, जीरो वन टू थ्री फोर, जैसे मैं जीरो भी रख लिया सपोज करो तो टू इंटू जीरो जीरो और प्लस टू करोगे तो प्लस टू मिलेगा। वन पुट करके देखो तो टू वन जा टू और प्लस टू तो टू टू फोर। तो इस तरीके से जब इस इंटरवल में आप कोई भी वैल्यू यहाँ के लिए रख रहे हो तो आपको वैल्यू क्या मिल रहा है, प्लस मिल रहा है। तो क्लियर कट पता चल गया कि इस इंटरवल में वो क्या होगा, डिक्रीजिंग होगा, और इस इंटरवल में क्या होगा, इंक्रीजिंग होगा। इसी बात को सिंपली लिख देना है भाई। मैं डिटेल में अगर आपको लिखना है तो मैं इसके पहले वाले वीडियो में आपको बताया हूँ, बहुत डिटेल में बताया हूँ, पूरा एक पेज भर करके कि कैसे कैसे आपको बातों को लिखना है। बट इतना हमारे पास टाइम नहीं रहेगा एग्जाम में कि हम लोग एक एक बात को डिटेल में लिखें। मेन आपको समझना है, वो आपको समझ के चलना पड़ेगा, ठीक है। तो वी हैव हमको ये मिला, सिंस ऐसे करके लिख लो, फॉर इंटरवल, फॉर, मैं एक लाइन में लिख के आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। फॉर इंटरवल, क्या interval, minus infinity to minus one, f dash x is क्या मिला, लेस देन जीरो। भाई मैं करके दिखाया था आपको माइनस टू रख करके, तो less than zero, so f is, आप लिख लो सीधा, स्ट्रिक्टली decreasing, strictly decreasing, ठीक है, इन इंटरवल, इन इंटरवल कौन सा, minus infinity to minus one, ठीक है। वैसे करके हम लोग दूसरे के लिए चेक करके देख सकते हैं। तो मैं आपको पहले ही बता दिया हूँ कि इसके लिए इंक्रीजिंग होगा, वो कैसे होगा मैं आपको बता दिया। सिंस इसके लिए भी लिख लीजिए, फॉर इंटरवल, फॉर इंटरवल क्या है ये, minus one to infinity f dash x is greater than zero, greater than zero होगा। अभी मैं आपको बताया कैसे जीरो होगा, तो लिख लीजिए so f is strictly decreasing, sir increasing यहाँ पर होगा ना, इंक्रीजिंग लिखना है, यहाँ पर लिख लीजिएगा इंक्रीजिंग, ठीक है, इंक्रीजिंग इन इंटरवल कौन सा है भाई, कौन सा है, minus one to infinity, minus one to infinity, मतलब हमको इंटरवल ही तो पता करना था ना, कौन से इंटरवल में इंक्रीजिंग होगा, कौन से इंटरवल में डिक्रीजिंग होगा। तो सिंपल सा बात है, माइनस इन्फिनिटिव, ये एट नहीं है, इन्फिनिटिव का सिंबल होता है। माइनस इन्फिनिटिव से माइनस वन के बीच ये डिक्रीजिंग होगा और वन से लेकर के इन्फिनिटिव के बीच ये क्या होगा, इंक्रीजिंग होगा। और इंटर सॉरी इंटरवल्स ऐसे निकालते हैं जैसे कि मैं आपको बताया हूँ अभी कैसे निकालना है। सबसे पहले एक्स का वैल्यू निकालना है, वो रखना और आप चेक करो कि कितने इंटरवल में नंबर लाइन को वो डिवाइड करा, उसके हिसाब से आप निकाल सकते हो। तो इस तरीके से देखिए question number 6 का पार्ट ए कंप्लीट हो गया। अब चलिए देख लेते हैं कौन कौन सा पार्ट आप कर सकते हो। ईजी है, वो पार्ट मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, जो एक आध पार्ट टफ होगा सिर्फ मैं उसी को कराऊंगा, बाकी मेथड आपका यही सेम चलेगा। तो बच्चों जैसा कि आप देख रहे हो कि मैं question number 6 का B part, C part, D part और ई पार्ट सभी आपकी स्क्रीन पर लिख दिया हूँ, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ठीक है। तो इसमें देखिए बी पार्ट, सी, डी सभी इजी हैं। ई वाला पार्ट थोड़ा सा टफ लग रहा है। टफ क्या लग रहा है, थोड़ा सा इसमें दो फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन है तो डिफ्रेंशिएशन करने में थोड़ा सा टफ हो जाएगा। बाकी इंटरवल में अभी तक आपको दो मिल रहा था, हो सकता है इसमें तीन या चार मिले, तो ये थोड़ा सा अलग है, इसलिए मैं ई पार्ट करा दे रहा हूँ। मैं आशा करता हूँ कि पार्ट नंबर बी, सी और डी आप लोग खुद से करेंगे। किसी बच्चे को कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो कमेंट में हमको करके बताना, ठीक है। मैं कोशिश करूँगा कि उसका सेपरेट वीडियो आपको बना दूँ। बट अगर आप मेरा इसके पहले का वीडियो, अगर ये वीडियो आप विदाउट स्किप किए लगातार देखते हुए आ रहे हो तो मेरे को विश्वास है कि पार्ट बी, सी, डी आप खुद से कर पाओगे। तो चलिए हम लोग पार्ट नंबर ई को स्टार्ट करते हैं।
तो बच्चों पार्ट नंबर ये आपकी स्क्रीन पर ये रहा, हमने इसको मान लिया कि ये एफ ऑफ एक्स के इक्वल है। सबसे पहले सभी पार्ट में आपको ऐसे करना है, ठीक है। हमने मान लिया कि एफ ऑफ एक्स इसके इक्वल है। अब हमको क्या करना रहता है, बोथ साइड डिफ्रेंशिएशन करना विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो वो तो करना ही पड़ेगा। तो चलिए हम लोग कर लेते हैं। तो differentiating both side with respect to x, तो आपको क्या मिलेगा, एफ डैश एक्स। मैं इधर से लिख रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा स्पेस हमको ज़्यादा चाहिए। देखिए यहाँ पर दो फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन है, तो डिफ्रेंशिएशन का फार्मूला आपको पता है मल्टीप्लिकेशन वाला, आई होप आप चैप्टर नंबर फाइव पढ़ते हुए आ रहे हो। First function into differentiation of second plus second function into differentiation of first, यही होता है। तो फर्स्ट फंक्शन मतलब इसको हमको सेम लिखना है, इंटू डिफ्रेंशिएशन ऑफ सेकंड, तो x माइनस थ्री का क्यूब प्लस सेकेंड फंक्शन, अब x माइनस थ्री के क्यूब को सेम लिखना है, फिर डिफ्रेंशिएशन ऑफ फर्स्ट वो क्या है x प्लस वन का क्यूब। अब इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, तो देखिए क्या मिलेगा, f dash x is equals to, इसको तो हमको सेम लिखना है x प्लस वन का क्यूब। देखिए इसको हम लोग x टू पावर n के फॉर्म में ट्रीट करेंगे तो n x n minus one से इसको अगर हम लोग निकालेंगे तो आपको मिलेगा x माइनस थ्री, यहाँ पर इंटू थ्री हो जाएगा साथ में, और यहाँ पर पावर टू हो जाएगा। भाई n x n minus one, तो n की जगह थ्री और x का मतलब x माइनस थ्री और n माइनस वन मतलब थ्री में से वन कम कर देंगे। फिर देखिए इसका अलग से डिफ्रेंशिएशन करके मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो x का वन होगा, थ्री का जीरो होगा, यानी यहाँ पर इसका अलग से भी डिफ्रेंशिएशन करोगे तो वन ही आएगा, तो इसमें वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको सेम मिलेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। X माइनस थ्री का क्यूब सेम लिखना है, इसको भी x टू पावर n के फॉर्म में ट्रीट करेंगे तो n x n minus one से आपको मिलेगा थ्री एक्स प्लस वन का स्क्वायर, और इसका भी अलग से करोगे तो वन ही मिलेगा, और वन का मल्टीप्लाई करने के बाद इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब अरेंज कर लीजिए बस यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए क्या मिला, थ्री एक्स प्लस वन का क्यूब एक्स माइनस थ्री का स्क्वायर। वैसे इसको भी अरेंज करेंगे तो प्लस थ्री, तो एक्स माइनस थ्री का क्यूब और यहाँ पर एक्स प्लस वन का स्क्वायर। कुछ कॉमन है, क्या क्या कॉमन है लिख लेते हैं। यहाँ पर देखिए थ्री थ्री दोनों में है, एक्स प्लस वन यहाँ पर तीन बार है, यहाँ पर दो बार है, तो x प्लस वन का स्क्वायर कॉमन कर लीजिए। X माइनस थ्री यहाँ पर टू टाइम्स है, यहाँ पर थ्री टाइम्स है, तो x माइनस थ्री का स्क्वायर भी कॉमन हो सकता है। अब क्या बचा यहाँ पर देखिए, x प्लस वन बचा, x प्लस वन बचा यहाँ पर। भाई x plus one three time था ना, तो टू टाइम हमने कॉमन किया, एक बचा। x minus three two times था तो उतना हमने कॉमन कर लिया, और यहाँ पर x माइनस थ्री बचेगा तो प्लस एक्स माइनस थ्री। अब देखिए यहाँ पर कैलकुलेट कर लीजिए तो क्या मिलता है हमको, Three into x plus one का स्क्वायर, यहाँ पर x माइनस थ्री का स्क्वायर, और यहाँ पर देखेंगे तो क्या मिलेगा हमको, x x मिल करके टू एक्स, तो टू एक्स माइनस थ्री में से वन को माइनस करेंगे तो माइनस टू मिलेगा। फर्दर अगर हम लोग थोड़ा सा और अरेंज करें, देखिए यहाँ से टू कॉमन हो जाएगा, तो मैं टू को बाहर कर रहा हूँ तो टू थ्री जा यहाँ पर सिक्स हो जाएगा, ठीक है, सिक्स हो जाएगा। और क्या होगा, x प्लस वन का स्क्वायर तो रहेगा ही रहेगा, रहेगा कि नहीं रहेगा भाई, ये तो रहेगा, पहले यहाँ यहाँ वाला मैं लिख रहा हूँ, चलिए तो टू कॉमन करेंगे तो x माइनस वन बचेगा, ठीक है, और x प्लस वन का स्क्वायर ये वाला बचेगा, और यहाँ पर x माइनस थ्री का स्क्वायर बचेगा, तो x माइनस थ्री का स्क्वायर, यानी हमारा फाइनल रिजल्ट आया six into x minus one, x plus one का स्क्वायर और इंटू एक्स माइनस थ्री का क्यूब, यही मिलेगा। तो ये हमारा किसका वैल्यू आ गया, एफ डैश एक्स का वैल्यू आ गया। अब हमको लिमिटिंग पॉइंट के लिए इसको जीरो के इक्वल रखना पड़ेगा, तो एक्स का हमको वैल्यू मिलेगा। अब यहाँ पर देखिए क्यूबिक इक्वेशन है तो डेफिनेटली हमको एक्स का थ्री वैल्यू मिलने वाला है, ठीक है। तो चलिए पुट करके उसको भी हम लोग देख लेते हैं, पॉज करके यहाँ तक आप नोट कर लीजिए क्योंकि मैं पेज को टर्न करने वाला हूँ। तो लिख लेते हैं putting f dash x is equals to zero, ये रूल होता है लिमिटिंग वैल्यू को जानने के लिए एक्स का। तो एफ डैश एक्स का वैल्यू हमारे पास क्या था, मैं लिखा हूँ पीछे साइड से मैं नोट कर रहा हूँ, x minus one, x plus one का स्क्वायर और x माइनस थ्री का स्क्वायर, यही था, और इंटू सिक्स भी था, इज इक्वल्स टू जीरो. तो देखिए एक बार हम लोग इसको जीरो रखेंगे, एक बार इसको जीरो रखेंगे, एक बार इसको जीरो रखेंगे। तो मैं डायरेक्ट अब आंसर लिख ले रहा हूँ क्योंकि हमको इतना डिटेल में यहाँ पर दिखाना नहीं है। तो x का वैल्यू क्या क्या आएगा ध्यान से देखिए, मैं उसको डायरेक्ट लिख रहा हूँ। तो x का वैल्यू देखिए, ये तो सिक्स से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको जीरो हो जाएगा। अगर x minus one is equal to zero करेंगे तो x इक्वल्स टू आपको क्या मिलेगा, एक वन मिलेगा। जब आप इसको रखोगे तो x is equals to आपको मिलेगा माइनस वन, और जब आप इसको रखोगे तो x इक्वल्स टू क्या मिलेगा, थ्री मिलेगा। तो इस तरीके से x का हमारा थ्री वैल्यू मिला। अब इन तीनों नंबर्स को नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करके चेक करेंगे कि कितना डिसजॉइंट सेट में इसको ब्रेक कर रहा है, यानी कितना इंटरवल बन रहा है। तो चलिए अब हम लोग नंबर लाइन बना लेते हैं। भाई इधर प्लस इन्फिनिटिव और इधर माइनस इन्फिनिटिव, ये तो अब आपको पता ही चल चुका है, इतना क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं। तो अब देखिए माइनस वन सबसे पहले आएगा तो इधर कहीं ना कहीं माइनस वन आएगा, इसके बाद प्लस वन आएगा, इतना तो नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करने आपको आता ही है। ये प्लस वन है, सॉरी ना, प्लस वन है, और ये क्या है, थ्री है, इधर कहीं थ्री आएगा भाई, पहले निगेटिव फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा फिर लास्ट में इन्फिनिटिव। तो यहाँ पर देखिए टोटल कितना इंटरवल बन गया, फोर बन गया भाई, वन two, three and four. So we have, so we have four intervals. Intervals कौन कौन सा है नोट कर रहा हूं मैं। पहला minus infinity to minus one, open में लिखना है, ठीक है, माइनस इन्फिनिटिव से माइनस वन, फिर माइनस वन से वन। सेकेंड क्या मिला, minus one two one. Third क्या मिला, लिखते जाइए, one two three, one two three. और फोर्थ क्या मिला, थ्री टू इन्फिनिटिव। हमको चार इंटरवल मिला। अब हम लोग इन इंटरवल्स के बीच का वैल्यू रख करके वैसे पुट करेंगे एफ डैश एक्स में और चेक करेंगे कि हमको निगेटिव मिल रहा है कि पॉजिटिव मिल रहा है। तो जिस इंटरवल्स के बीच का वैल्यू रखने के बाद निगेटिव मिलेगा तो वो बोलेंगे स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है, और पॉजिटिव मिलेगा तो बोलेंगे स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है। टेस्टिंग वाला मेथड तो वही है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चलिए चेक करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो पहले इंटरवल के लिए देखते हैं। तो सबसे पहले एफ डैश एक्स हमारे पास ये है, ये मैं नोट कर लिया हूँ, ठीक है। तो हम लोग फॉर इंटरवल माइनस इन्फिनिटिव से माइनस वन के बीच चेक करते हैं कि स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा कि डिक्रीजिंग होगा। तो मैं लिख लेता हूँ फॉर इंटरवल, फॉर इंटरवल कि माइनस इन्फिनिटिव से माइनस वन। अब देखिए माइनस इन्फिनिटिव से माइनस वन के बीच कौन कौन सा नंबर आएगा, minus two, minus three, minus four, so on. अब आप माइनस टू रख के यहाँ पे चेक करके कोई भी नंबर रख के आप चेक कर लीजिए, तो देखिएगा आपको क्या मिलेगा, ये निगेटिव नंबर मिलेगा। कैसे मिलेगा मैं ओरली समझा दे रहा हूँ क्योंकि कोई वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा अगर मैं कर करके बताऊंगा तो। सपोज करो कि मैं माइनस टू पुट कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप माइनस टू पुट करोगे तो माइनस टू माइनस वन, यहाँ से आपको माइनस थ्री मिलेगा। यहाँ पर माइनस टू पुट करोगे तो यहाँ पर माइनस वन का स्क्वायर मान लो प्लस वन मिलेगा, मतलब एक यहाँ से निगेटिव साइन मिलेगा। और यहाँ पर अगर आप माइनस वन रखते हो, ठीक है, तो minus one, minus three, minus four और माइनस फोर का मल्टीप्लाई करोगे तो ये भी प्लस मिलेगा, मतलब ये वाला आपको प्लस मिलेगा, ये वाला प्लस मिलेगा, ये प्लस है, एक माइनस है। तो आपको पता है कि जब ऑड टाइम माइनस का मल्टीप्लिकेशन होता है तो माइनस में आंसर आता है। तो सिर्फ सिंगल माइनस है, इसलिए इस पूरे को कैलकुलेट करने के बाद आपको क्या मिलेगा, निगेटिव वैल्यू ही मिलेगा। समझ में आ रहा है? आप एग्जाम्पल लेकर के बच्चों देख सकते हो। तो फॉर इंटरवल इतना मैं अब डायरेक्ट लिख रहा हूँ, f dash x is less than zero, ठीक है। So f is strictly decreasing, strictly decreasing in interval minus infinity to minus one. ठीक है, अब चलिए सेकंड के लिए चेक कर लेते हैं। तो फॉर इंटरवल, फॉर ये फर्स्ट के लिए ऐसे करके लिख लो, अब ये मैं सेकंड के लिए कर रहा हूँ। ठीक है, तो फॉर इंटरवल कौन सा है, माइनस वन से प्लस वन के बीच। चलो इसको भी मैं ओरली समझा रहा हूँ। आप जैसे माइनस वन से प्लस वन के बीच रखोगे तो एक जीरो ले सकते हो, तो चलो मैं जीरो रख के दिखा देता हूँ, जल्दी से आप समझ पाओगे। तो यहाँ जीरो रखोगे तो यहाँ पर माइनस वन आएगा, यहाँ जीरो रखोगे तो यहाँ पर प्लस वन आएगा, यहाँ जीरो रखोगे तो यहाँ पर प्लस थ्री आएगा, और स्क्वायर करोगे तो ये भी प्लस आएगा, ये भी प्लस, ये भी प्लस आएगा। मतलब ये एक आपको सिंपल माइनस मिल रहा है और बाकी देखो सभी प्लस मिल रहा है। तो फिर वही केस आ गया, सिंगल निगेटिव है, सबके सबको आपस में मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर माइनस में ही आएगा। इसका मतलब यहाँ पर भी क्या आपको मिला, जो एफ डैश एक्स का वैल्यू वो यहाँ पर भी जीरो से छोटा ही मिला। So f is strictly decreasing in interval क्या है, सेकंड वाला माइनस वन टू वन। ठीक है, चलिए थर्ड के लिए चेक कर लेते हैं। फॉर इंटरवल थर्ड के लिए चेक करते हैं। ठीक है, तो थर्ड के लिए चेक करेंगे तो फॉर इंटरवल कौन से इंटरवल है, वन टू थ्री। चलिए वन से थ्री के लिए कर लीजिए। तो यहाँ पर देखते हैं क्या आ रहा है, एक्सप्रेशन तो यही रहेगा भाई सबके लिए। अब वन से थ्री के बीच कोई भी एक रैंडमली नंबर उठा लो, चलो मैं टू उठा लिया भाई, वन से थ्री के बीच टू आता है ना, टू उठा लिया, टू रखो तो टू माइनस वन करोगे तो यहाँ पर प्लस मिलेगा, और ये प्लस है तो प्लस ही मिलेगा, और यहाँ पर टू माइनस थ्री करोगे तो माइनस वन, लेकिन माइनस वन का स्क्वायर कर दोगे तो प्लस मिल जाएगा। तो ये भी प्लस, ये भी प्लस, ये भी प्लस, तो पूरा एक्सप्रेशन का वैल्यू सॉल्व करने के बाद आपको पॉजिटिव मिलेगा। सिर्फ आपको साइन से ही मतलब रखना है कि सॉल्व करने के बाद पॉजिटिव मिल रहा है कि निगेटिव मिल रहा है, न्यूमेरिकल वैल्यू से यहाँ पर हमको कोई लेना देना नहीं है। तो फॉर इंटरवल इतना f dash x is greater than zero, so f is strictly, f is strictly decreasing, decreasing नहीं सॉरी इंक्रीजिंग, यहाँ पर इंक्रीजिंग होगा, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग इन इंटरवल क्या है थर्ड वाला वन टू थ्री। चलिए लास्ट इंटरवल के लिए देख लेते हैं, फोर्थ वाला जो हमारे पास इंटरवल है तो चेक कर लेते हैं। फॉर इंटरवल इंटरवल क्या है, थ्री टू इन्फिनिटी, ठीक है। चेक कर लो भाई, इसके लिए भी, इसके लिए भी देखिएगा पॉजिटिव ही आएगा। जैसे सपोज करो मैं फोर रख दिया, क्या रख दिया, फोर। अगर मैं फोर रखूं तो क्या होगा, देखो यहाँ पर four minus one three plus में मिलेगा, ये भी प्लस में मिलेगा, ये भी प्लस में मिलेगा। तो क्लियर कट आपको दिख रहा है, यहाँ पर भी क्या हो रहा है, यहाँ पर भी आपको पॉजिटिव वैल्यू मिल रहा है एफ डैश एक्स का। तो f dash x is greater than zero, so f is strictly increasing, strictly increasing in interval three to infinity. यानी इस स्टार्टिंग का जो दो इंटरवल है उसमें आपको डिक्रीजिंग मिलेगा, बाकी और सभी इंटरवल में क्या मिल रहा है, इंक्रीजिंग मिल रहा है। तो इस तरीके से बच्चों ये अपना complete Solution रहा है question number 6 के ई पार्ट का। तो इस तरीके से हमारा ये question number 6 भी कंप्लीट हो गया, ए और ई पार्ट में करा दिया, तीन पार्ट में आपके लिए छोड़ रहा हूँ। ऐसे ही करके आपको करना, अगर ये दोनों पार्ट अगर इस वीडियो में आपने देख लिया है तो आप ऐसे ही करोगे तो आपका वो सारा भी क्वेश्चन अच्छे से बन जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग question number 7 से स्टार्ट करेंगे। वीडियो पसंद आया हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट किए हो हमारे चैनल पे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बच्चों, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।